चिकन निहारी बनाइए या फिर mutton nihari बनाइए, इस दो चीज़ को आप स्किप नहीं कर सकते। अगर इसे आप स्किप करेंगे तो आपकी निहारी में वो दम नहीं होगा जो निहारी में होता है। तो चलिए बनाते हैं, वीडियो में हर चीज़ बताते जाएंगे, वीडियो में बने रहिएगा। एक के जी मटन को साफ़ करके मैंने ले लिया है। एक बड़े बर्तन में सरसों का तेल डालकर गरम कर लिया और इसमें एक प्याज रफली काट कर डाल दिया। इसे भूनने नहीं है, हल्का सा सॉफ्ट करने हैं। और सॉफ्ट हो जाने के बाद इसमें मटन डालेंगे और इसके साथ दो बड़े चम्मच हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। साथ ही हम स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब इसे हम कवर कर देंगे ताकि इसका पानी छूटे और पानी छूटने के बाद ये अच्छी तरह से भून सके। तो हम इसका पानी सुखाने तक भूनेंगे, तो इसको कवर कर देंगे और पंद्रह मिनट तक इसे भूनेंगे बीच में से कवर हटा हटा कर। और मेरे पास ये निहारी का मसाला है। अगर आप होममेड निहारी मसाला चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है या फिर एंड स्क्रीन में आ जाएगा, वहाँ से आप देख लेंगे। इसे कवर हटा दिया और इसे देखिए ये सूख गया, इसका पानी सूख गया है। पंद्रह सोलह मिनट तक इसे मैंने कवर करके भूना है, इसका कवर हटा हटा कर और बीच बीच में चला चला कर। तो इसमें प्याज को मैंने फ्राई कर लिया था और उसका पेस्ट बनाया था, उसे अब इस टाइम पर डाल देंगे और निहारी मसाला, होममेड निहारी मसाला इसमें डालेंगे। काफ़ी खुशबूदार बनती है और काफ़ी टेस्टी बनती है। तो एंड स्क्रीन में आएगा निहारी मसाला, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप ज़रूर वहाँ से क्लिक करके देख लें। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम आ, लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा डाल देते हैं और हल्दी का पाउडर भी हम डाल देंगे। और उन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे हम कवर करेंगे और कवर करके इसे 18 से 20 मिनट तक फिर से हम पकाएंगे। बीच बीच में कवर हटा हटा कर हम चलाते जाएंगे ताकि ये मसालों के साथ अच्छी तरह से भून सके। तो कवर कर दिया। अब वो जो मैंने दो चीज़ की बात की थी उनमें से एक चीज़ तो ये है कि हम डेढ़ चम्मच आटा ले लें और डेढ़ चम्मच बेसन ले लें और इसे लेने के बाद इसे हम अच्छी तरह से लो फ्लेम में खुशबू आने तक भून लेंगे मिक्स करते हुए। तो ये आप ज़रूर कर लें, इसे बताएंगे आगे क्या करना है। और ये जब भून जाए तब इसे हम निकाल कर ठंडा कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब इसका कवर हटाकर हम देख लेते हैं एक बार। तो ये देखिए इस तरह से ये अच्छी तरह से उबल रहा है और इसका रोगन ऊपर आ चुका है। तो इस टाइम पर हम इसमें से हम थोड़ा रोगन निकाल लेते हैं ताकि जब हम सर्व करेंगे तब रोगन ऊपर से डाल देंगे, क्योंकि ये रोगन हट जाने वाला है तो कुछ चीज़ें ऐसे इसमें डाली जाएगी कि रोगन हट जाएगा, दिखाई नहीं देगा, तो अभी ही हम निकाल लेंगे। अब ये ठंडा हो चुका है, इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और बाउल में निकालने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे और पानी डालकर इसका पतला घोल तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स करते हुए लम्स फ्री घोल बना लेंगे। और इस घोल को अब हम क्या करने वाले हैं वो बताते हैं। तो ये देखिए, पहले तो हम अपना मटन देख लेते हैं। इस मटन में हम इस घोल को डालेंगे और घोल डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये करना कभी मत भूलिएगा, ये कीजिएगा, आपका mutton nihari काफ़ी अच्छा बनकर तैयार होगा। इसे डालने के बाद गैस हमें तेज़ कर देने हैं, हाई फ्लेम में इसे हम उबालेंगे ताकि नीचे बैठे ना। जब इसमें उबाल आ जाए तब इसमें हम ज़रूरत पर पानी डालेंगे और इसे कवर करके कम से कम 20 से 25 मिनट तक पकने देंगे। तो ये देखिए, 20 से 25 मिनट होने के बाद इस निहारी का लुक देखिए कितना टेम्पटिंग बन के तैयार हुआ है। इसकी ग्रेवी देखिए और खुशबू तो इतनी कि जब आप बनाएंगे अपने घर में तो खुद ही पता चलेगा। तो चलिए अब इसको हम गर्मा-गर्म सर्व करते हैं, सर्विंग बोल में डालते हैं। और इसके पीसेस देखिए काफ़ी अच्छे गल चुके हैं ये अच्छी तरह से, और फिर खाने के लिए रेडी है। तो इसमें हमने इसे सर्व कर लिया। अब दूसरी बात, इसमें पहली तो बता दिया कि क्या डालना स्किप ना करें, उसी तरह से इसमें बटर ऊपर से गर्म करके डालना स्किप ना करें। और फिर ये रोगन जो हमने निकाल कर रखा था उस रोगन को डाल देंगे। और जैसे कि इसमें अदरक और हरी मिर्च कटा हुआ डालते, इसके ऊपर हम भी डाल देंगे और आधी नींबू हम निचोड़ देंगे, साथ में हरा धनिया भी डाल देते हैं। और इस तरह से ये हमारा बटर वाला mutton nihari बनकर रेडी है। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ट्राई करके ज़रूर कमेंट कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे इसी तरह की नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thank you.